हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल में। AKTU की परीक्षाएं जो मार्च में संपन्न हुई थी, मतलब फर्स्ट ईयर और nd ईयर की परीक्षाएं, उनके परिणाम अभी तक नहीं आ रहे हैं। स्टूडेंट लगातार ट्विटर पे पूछ रहे हैं, लेकिन University की तरफ से कोई जवाब नहीं आ रहा है। न्यूज़पेपर्स में भी लगातार आ रहा है कि परीक्षाएं इतने टाइम हो गए, अभी तक रिजल्ट्स क्यों नहीं आए हैं। इवेंट सेमेस्टर के फॉर्म भी आ चुके हैं, 25 तारीख से थर्ड ईयर और फाइनल ईयर की परीक्षाएं भी स्टार्ट होने वाली है। तो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं लिखा हुआ है, मार्च में हुई परीक्षाओं का नहीं आया परिणाम। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम प्राविधिक विश्वविद्यालय में मार्च में हुई पहले और दूसरे वर्ष की परीक्षाओं के परिणाम अभी तक जारी नहीं हो सके हैं, जबकि 25 मई से इवेंट सेमेस्टर की परीक्षाएं प्रस्तावित हैं और इसके लिए फॉर्म भरे जा रहे हैं। इसे लेकर छात्र काफ़ी परेशान हैं। ऑड सेमेस्टर की परीक्षाएं दो चरणों में हुई थी। पहले चरण में जनवरी में थर्ड व फाइनल ईयर की परीक्षाएं, जिनका परिणाम जारी हो चुका है, जबकि मार्च में हुई पहले और दूसरे वर्ष की परीक्षाएं जो का परिणाम अब तक जारी नहीं किया गया। बताया जा रहा है कि अभी उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन का कार्य पूरा नहीं हुआ है। अगर कॉपीज़ अभी चेक हो रही हैं तो उसके बाद उनकी एंट्री की भी फीड की जाएगी, उसमें रेगुलर और कैरी ओवर को अलग निकाला जाएगा। तो काफ़ी अभी इसमें प-, जो है टाइम है और कहीं ना कहीं अगर अभी मूल्यांकन का काम चल रहा है तो रिज़ल्ट आपके मई लास्ट से ही आने स्टार्ट हो पाएंगे, इसके पहले नहीं आ पाएंगे। और रही फॉर्म की बात, तो आपको पता है कि फर्स्ट सेमेस्टर के जो फॉर्म है उनको एनरोलमेंट फॉर्म के साथ ही फिल कर दिया जाता है, और जो nd ईयर के स्टूडेंट है अगर वो फॉर्म फिल कर रहे हैं तो फिल करिए। अगर उनकी बी फार्मा के स्टूडेंट के ये क्वेश्चंस आ रहे हैं कि चूँकि वो इवन और आर्ट किसी में भी कैरी ओवर का एग्जामिनेशन दे सकते हैं, तो उसके लिए ये है कि हो सकता है उन लोगों के लिए बाद में फॉर्म को कि फॉर्म को फिर से ओपन किया जाए और अपडेट किया जाए। और थर्ड ईयर फाइनल ईयर का सब कुछ क्लियर है क्योंकि रिजल्ट्स आ चुके हैं, तो वो लोग ईजिली अपना फॉर्म भर देंगे। तो ये सारी सूचना है लेकर के AKTU के रिजल्ट को लेकर के देखें AKTU में क्या सर्कुलर आने वाले हैं आजकल में, उससे सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। फ़िलहाल अभी रिज़ल्ट आने में थोड़ा सा और टाइम है, मई लास्ट तक रिजल्ट जो आएंगे अगर अभी मूल्यांकन का काम चल रहा है, क्योंकि एग्जामिनेशन ख़त्म और रिजल्ट आने के बीच लगभग एक महीने का टाइम तो होता ही है AKTU के हर सेमेस्टर में। फाइनल ईयर को छोड़ करके AKTU के हर सेमेस्टर में 1 मंथ का टाइम तो ले करके या इससे ज़्यादा ही टाइम जो है वो खिंच जाता है। तो AKTU विद्यार्थियों को रिजल्ट को लेकर के यही latest update थी, और अपडेट के लिए चैनल के साथ बने रहिए। चैनल पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और बेल आइकन ज़रूर दबाइए। Thank you very much.